हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम वीक नंबर थ्री की कक्षा तीन के विषय हिंदी की कार्यपत्रिका संख्या बारह को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों यहाँ पर सभी अपना नाम लिखेंगे। आपकी इस वर्कशीट की थीम है मेरा परिवार। बच्चों आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। आजकल कड़ाके की ठंड पड़ रही है, ऐसे में हम सभी को घर में रहना अच्छा लगता है, लेकिन कभी-कभी किसी ज़रूरी काम से हमें बाहर जाना भी पड़ जाता है। नीचे एक चित्रकथा दी गई है जिसमें दीपिका को ठंड में बाहर जाना पड़ गया। आइए कहानी को बोलकर पढ़ते हैं और देखते हैं कि ठंड में दीपिका के साथ क्या हुआ। मम्मी मुझे ज़रूरी काम से बाहर जाना है, किसने कहा? दीपिका ने। बाहर तेज़ ठंडी हवा चल रही है, तुम्हें टोपी पहनकर जाना चाहिए। दीपिका अपने जैकेट, बूट और टोपी पहनकर घर से निकल पड़ती है। और यह क्या, मेरी टोपी तो तेज़ हवा से उड़ गई। दीपिका अपनी टोपी को लेने के लिए उसके पीछे पीछे दौड़ती है। ओहो, यह टोपी तो पेड़ पर अटक गई, मुझे ठंड भी लग रही है, अब मैं क्या करूं? अगले दिन दीपिका ने देखा कि उसकी टोपी में पक्षी ने अपना घोंसला बना लिया है। दीपिका को अपनी टोपी खो देने का दुख अब खुशी में बदल गया। उसकी एक टोपी किसी के इतने काम आएगी, उसने ऐसा सोचा भी नहीं था। उसने अपनी माँ और दोस्तों को भी मेरी टोपी बनी पक्षी का घर वाली बात बताई। अब नीचे कुछ ऊनी वस्त्रों के चित्र दिए गए हैं, उन्हें देखिए और बताइए कि आप उन्हें शरीर के किस अंग पर पहनते हैं। तो बच्चों फर्स्ट है यहाँ पर टोपी है, कहाँ पहनते हैं? सिर पर। दस्ताने कहाँ पहनते हैं? हाथों में, यहाँ लिखेंगे हाथों में। मफलर कहाँ पहनते हैं? गले में। और बच्चों सॉक्स कहाँ पहनते हैं? जुराब पैरों में। अब क्वेश्चन है, सर्दी के मौसम में हम क्रिसमस, लोहड़ी, मकर संक्रांति और गणतंत्र दिवस जैसे त्यौहार मनाते हैं। इनमें से आप अपने पसंदीदा त्यौहार के बारे में कोई पांच पंक्तियां अपनी कॉपी में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर तीन त्यौहार दिए गए हैं, क्रिसमस, लोहड़ी और मकर संक्रांति। तो आप इनमें से किसी पर भी पांच पंक्तियां लिखेंगे। तो सबसे पहले बच्चों यहाँ है क्रिसमस। क्रिसमस ईसाइयों का एक धार्मिक त्यौहार है। हर साल 25 दिसंबर को क्रिसमस का त्यौहार मनाया जाता है। इसे सबसे बड़ा दिन भी कहते हैं। इस दिन को जीसस क्राइस्ट की जन्म की खुशी में पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। घरों में क्रिसमस ट्री सजाया जाता है, जिसमें बहुत से छोटे बड़े बल्ब, रंगीन झालरें आदि लगाई जाती हैं।
लोहड़ी। लोहड़ी त्यौहार उत्तर भारत में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। लोहड़ी त्यौहार पंजाबियों का मुख्य त्यौहार है। यह त्यौहार मुख्यतः पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और दिल्ली में मनाया जाता है। इस दिन लोग नए नए कपड़े पहनते हैं। इस त्यौहार पर सभी लोग इकट्ठे होकर शाम को लकड़ियों और कंडों का ढेर बनाकर जलाते हैं। सभी लोग एक दूसरे को गुड़ से बनी मिठाइयाँ, रेवड़ियाँ, फुल्ले और मूंगफलियाँ बांटते हैं। मकर संक्रांति। मकर संक्रांति का त्यौहार भारत के साथ साथ पड़ोसी देश नेपाल में भी मनाया जाता है। तमिलनाडु में यह त्यौहार पोंगल के नाम से जाना जाता है। इस दिन लोग तिल, गुड़, चिवड़ा तथा चावल का दान देते हैं। बच्चे इस दिन खूब पतंग उड़ाते हैं और गुड़ दाने का लुत्फ उठाते हैं। मकर संक्रांति पर हिंदुओं द्वारा गंगा स्नान एवं दान देने की मुख्य परंपरा है। अब बच्चों आप लिखेंगे गणतंत्र दिवस पर कुछ पंक्तियाँ। भारत का गणतंत्र दिवस प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी के दिन मनाया जाता है। 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान पूर्ण रूप से लागू हुआ। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान माना गया है। 26 जनवरी के दिन ही भारत को गणराज्य का सर्वोत्तम दर्जा प्राप्त हुआ। 26 जनवरी के दिन दिल्ली में इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक परेड निकाली जाती है। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.